गाइस कि आपके पास भी rupay credit card है, लेकिन आपको नहीं पता कि आप अपने rupay credit card को कैसे यूपीआई से लिंक करके उसको यूपीआई के थ्रू यूज कर सकते हैं। तो आज के इस video में गाइस मैं आपको यही बताने वाला हूं। तो चलिए guys without wasting time video को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने अभी तक इस video को लाइक नहीं किया तो सबसे पहले video को लाइक कर दीजिए। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
सबसे पहले गाइस आपने अपनी यूपीआई एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो मेरा यूपीआई अकाउंट g pay में है, तो मैं आपको गूगल पे अपनी एप्लीकेशन ओपन करके दिखाता हूं। जैसे मैंने इसको ओपन किया है उसके बाद गाइस आपको प्रोफाइल वाले बटन पे क्लिक करना होगा। प्रोफाइल का आपको बटन देखने के लिए मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे गाइस आपको अब ऑप्शन दिखाई देगा rupay credit card का। तो गाइस आपने rupay credit card वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ से गाइस आपने किस बैंक का आपके पास rupay credit card है तो उस बैंक को सर्च करना है। मेरा Kotak Mahindra bank credit card है तो मैंने कोटक को यहाँ पे सर्च कर लूंगा और उसके बाद इस पर क्लिक कर दूंगा। जैसे इस पर क्लिक करूंगा यहाँ पे ये मेरे बैंक के क्रेडिट कार्ड को वेरीफाई करेगा, जो मेरे मोबाइल नंबर से लिंक होगा, जिससे मैंने यूपीआई अकाउंट बना रखा है। अगर यहाँ पे वो वेरीफाई हो जाएगा, डिटेल यहाँ पे शो हो जाएगी क्रेडिट कार्ड की, तो आपको इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा। आपने स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे अब आपको ये बोलेगा enter your credit card information. तो ऊपर वाले सेक्शन में गाइस आपको अपने लास्ट क्रेडिट कार्ड के सिक्स डिजिट इंटर करने हैं और नीचे यहाँ पे मंथ और ईयर में आपको अपने क्रेडिट कार्ड की एक्सपायरी इंटर करनी है। फिर आपने एरो वाले बटन पे क्लिक कर देना। जैसे आप एरो वाले बटन पे क्लिक करेंगे अब आपको बोलेगा क्रिएट यूपीआई पिन, तो आपने क्रिएट पिन वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे अब आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी को गाइस यहाँ पे एंटर कर देना। उसके बाद आपने ओके बटन पे क्लिक करना और यहाँ पे आपको सिक्स डिजिट का यूपीआई पिन सेट कर लेना है। जैसे आप यूपीआई पिन क्रेडिट कार्ड का सेट कर लेंगे उसके बाद गाइस आपका क्रेडिट कार्ड यहाँ पर लिंक हो गया है। आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर डिटेल आपके देखने के लिए मिल जाएगी। तो अभी आप देख सकते हैं गाइस कि मैंने अपने कोटक महिंद्रा बैंक का rupay credit card को ऐड कर लिया है। अब मैं जब भी किसी को पेमेंट करना चाहूंगा यूपीआई तो अपने डायरेक्टली क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर सकता हूं। VIDEO अच्छा लगा हो तो VIDEO को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले VIDEO में, तब तक के लिए जय हिंद।